आज हम भागसु ना चाहेंगे वहांप एक छोटा सा वाटरफोल है तो मैं आपको दिखाऊंगा तो अभी आप वीडियो के साथ बने रहे हम पालंपु से होके आ रहे हैं तो अभी हम धर्मशाला पहुंचेंगे तो काफी अची लोकेशन है धर्मशाला में तो मैं आपको थ काइस अब धर्मशाला से मैं कलोडगंज पहुंच गए हैं तो यह मैं कलोडगंज की मार्किट आज कर लिए बंद है लेकिन काफी अच्छी मार्किट है लोगडाउन की वज़े से थोड़ा बंद चला हुआ आपको पता ही है लेकिन एक्स टाइम मैं इसका बहुत अच्छ भी बहुन जाएंगे तो अभी हम भाक्सु पहुंच गए हैं भाक्सु नाद मंदी रहिए तो आज कल बंद है तो यहां कुछ मैं आपको दिखानी बाऊंगा तो थोड़ा सा यह दिखाने के लिए तो आप लोग देख लो हम चाहिए है यहां से बाऊटरफॉल पहुंच गए हैं तो यहां से बाऊटरफॉल दिखेगा आपको थोड़ा सा लेकिन यहां से पांसो मिटर का चोटा सा ट्रैक लेगा तो अभी हम चलते हैं सिदा बाऊटरफॉल गाइस मेरे साथ मेरे बैंड के लीड गिटारिस्ट भी हैं इंका नाम अमीद हैं तो हम साथ में ही वैसे पालंपूर से हैं तो आजकल कुछ काम नहीं था तो घर आयो थे तो सोचा चलो घूमने चलते हैं तो यह अमीद जी हैं पाइस के रहा हैं जी हम्याएस पाइस पाइस आजकल आजकल यह गोज़ा पाइस तो अभी हम वाटरफॉल पहुंच गिए तो आपको वाटरफॉल दिफातों में और मुझे कोमेंट करके पका बताना कि आपको कैसा लगा वाटरफॉल यह धरमशाला में वाकसुन आग में और प्लीज गाइज वीडियो को लाइक सेर और सिस्क्राइब पका करना तो अभी आप वाटरफॉल देखो और मैं एक और छोटा सा वीडियो बनाओंगा यहां पर शीवा कैफे काफी अच्छा भी वाटरफॉल तो अगला ब्लोग शीवा कैफे की ओपर बना रहा हूं तो आई होप आपको भी बहुत अच्छा रही है तो बने रवाप वीडियो के साथ कर दो आपको अच्छा रहा हूं अच्छा रहा हुआ के साथ झाल